नमस्कार दोस्तों, GYAN vishesh चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारा भारत देश अनेक प्रकार के चमत्कारिक और दिव्य जड़ी बूटियों का खजाना है। दोस्तों, आज हम बेर की पत्तियों के फायदे के बारे में बात करेंगे। बेर एक शीतकाल में होने वाला स्वादिष्ट फल है। इसे हर उम्र के लोग बड़े प्यार से खाते हैं। यह औषधीय गुणों का खजाना होता है, लेकिन इसे सिर्फ आप शीतकाल के दौरान ही खा सकते हैं। इसके अलावा आप इसका फ़ायदा नहीं ले सकते। लेकिन बेर की पत्तियां बारह मास पाई जाती है और इसके फायदे भी बेर से कहीं अधिक होता है। बेर की पत्तियों का सेवन करके आप साल भर पूरी तरह स्वस्थ रह सकते हैं। तो दोस्तों, आज हम बेर की पत्तियों के फायदे के बारे में बात करेंगे।
बेर के पत्तों में अनेक प्रकार के पौष्टिक तत्व और विटामिन तथा लवण पाए जाते हैं। बेर के पत्ते एनर्जी का सबसे बड़ा स्रोत है। बेर के पत्ते पौष्टिक तत्वों से भरपूर होता है, इसलिए इसका सेवन करने वाले हमेशा चुस्त और दुरुस्त रहते हैं। ये पौष्टिक तत्वों से तो भरपूर होते हैं, लेकिन बहुत कम मात्रा में कैलोरी पाई जाती है।
दोस्तों, वीडियो को लाइक जरूर किया करें, क्योंकि लाइक करना बिल्कुल मुफ्त होता है और आपकी एक लाइक करने से इस वीडियो का मोटिवेशन आपको जाता है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन घंटे दबाने के बाद ऑल पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड होती है तो इसकी नोटिफिकेशन आपको एक सेकंड के अंदर मिल सके।
बेर की पत्तियों में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, जो कई बीमारियों को नेस्त नाबूद करता है, जो एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है। बेर की पत्तियों में अधिक मात्रा में एमिनो एसिड भी पाया जाता है, जो बॉडी में प्रोटीन की मात्रा को संतुलित करता है। दोस्तों, बेर के पत्तों में कैलोरी बहुत कम मात्रा में पाई जाती है। ये वजन घटाने के लिए बहुत फायदेमंद है। वजन घटाने के लिए बेर के पत्तों को रात में पानी में भिगोकर रखें। सुबह उठकर खाली पेट भिगे हुए पत्तों को छानकर इस पानी को पी ले। ये प्रयोग लगातार एक मास तक करते रहने से निश्चित ही वजन कम हो जाता है। बेर के पत्तों में कैंसर विरोधी गुण पाए जाते हैं। इसमें विटामिन सी और विटामिन ए के साथ साथ कैल्शियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। बेर के पत्तों का सेवन करने से इम्यून सिस्टम बेहतर रहता है। इसके अलावा यह शरीर में लिपिड और ग्लूकोज के लेवल को कम करता है। ये पेट की चर्बी को कम करने में विशेष रूप से फायदेमंद है। बेर के पत्तों को एक चम्मच की मात्रा में पीसकर साथ में आम की गुठली की गिरी मिलाकर सेवन करने से दस्त मिट जाता है। दोस्तों, बेर के पत्तों का रस भैंस के दूध के साथ मिलाकर पीने से चेचक में बहुत फायदा होता है।
इसके अलावा छः ग्राम की मात्रा में बेर के पत्तों का चूर्ण बनाकर दो ग्राम गुड़ के साथ मिलाकर खाने से दो से तीन दिनों में ही चेचक खत्म हो जाता है। ये दमा रोग में भी बहुत फायदेमंद है। दस से पंद्रह बेर के पत्तों के साथ आठ से दस जायफल के पत्तों को मिलाकर आधा चम्मच पानी में उबालकर छान कर पीने से दमा ठीक होता है। दोस्तों, बेर के पत्तों के साथ गुलर के पत्तों को पीसकर बिच्छू के दंश के स्थान पर लगाने से बिच्छू का जहर उतरने लगता है। बेर के पत्ते बालों के लिए भी अद्भुत फायदेमंद है। इसके लिए बेर के पत्ते के साथ नींबू के छिलकों को पीसकर बालों में लगाने से बालों की लंबाई बढ़ती है और बाल काले तथा घने बन जाते हैं।
तो दोस्तों, ये थी आज की महत्वपूर्ण जानकारी। वीडियो पसंद आने पर लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर एक नई जानकारी के साथ।